गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के daily current affairs में स्वागत है। मेरा नाम है पंकज वैष्णव और आज के इस सेशन में हम 28 मार्च के सभी current affairs को यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, काफी सारे स्टूडेंट हैं जो कि वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। पीडीएफ चाहिए आपको तो Crazy GkTrick के टेलीग्राम चैनल पर इवनिंग में 6 बजे तक आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। शुरू करते हैं 28 मार्च के सभी current affairs को, लेकिन उससे पहले हम किसको डिस्कस करते हैं, हम बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। तो आज के लिए आपके question of the day, M S Swaminathan पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया? सेकेंड क्वेश्चन, सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन नामित किए गए? और थर्ड क्वेश्चन, चर्चित चिन्नार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भारत के किस राज्य में स्थित है? ओके, तीनों क्वेश्चन पहले हमने daily current affairs में डिस्कस किए हैं, तो इसीलिए यहां पर कलेक्ट किया है। कमेंट में जरूर बताइएगा कि इनका आंसर क्या है। देखिए, कल जो क्वेश्चन लिए थे उनको भी अभी डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था, हॉर्मुज जल संधि किन दो खाड़ियों को जोड़ती है? तो हॉर्मुज जल संधि फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को आपस में कनेक्ट करती है। सेकंड था, नेपाल ने अपनी पर्यटन राजधानी पोखरा को बनाया और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के ग्लैंड में स्थित है। ओके, ये तीन क्वेश्चन थे, लेकिन उसके साथ ही वीडियो के बीच में मैंने आपसे कुछ और क्वेश्चन भी पूछे थे। इनके जवाब सुबोध ने दिए हैं और इसके अलावा अभ्युदय सिंह ने भी इसका आंसर बिल्कुल सही किया है। वैसे काफी सारे स्टूडेंट ने आंसर किया, लेकिन दो कमेंट यहाँ पर मैंने लिए हैं। एक और क्वेश्चन जो बीच में मैंने आपसे पूछा था, टेस्ला के मालिक कौन? एलन मस्क। और इसके अलावा लोधी वंश के पहले किस वंश का शासन था दिल्ली की गद्दी पर? तो यह है सैयद वंश। ओके, तो बीच में मैं आपसे क्वेश्चन ले लेता हूं, वीडियो को एंड तक देखिएगा और उन क्वेश्चन का भी कमेंट कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं 28 मार्च के current affairs का सबसे पहला क्वेश्चन करें। देखिए, हाल ही में किसे नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया? तो पहले हम बात करेंगे नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी क्या है। तो देखिए, आपको 26/11 याद है कब हुआ था? 2008 में। यह हमला है जो कि मुंबई पर हुआ था 26/11, ठीक है ना, क्योंकि इस दिन हम विधि दिवस मनाते हैं, आपको पता है 26 नवंबर को, तो यह हमला उस दिन हुआ था हम पे। तो इस हमले के बाद भारत में आतंकवादी गतिविधियों से निपटने के लिए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का गठन किया गया 31 दिसंबर 2008 को। ओके, अब इसके डायरेक्टर जनरल के रूप में नियुक्त किए गए हैं सदानंद वसंत दाते। आंसर हो जाएगा आंसर ए, सदानंद वसंत दाते वर्तमान में नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के डायरेक्टर जनरल के पद पर हैं और ये 31 दिसंबर 2026 तक इस पद पर रहने वाले हैं।
वैसे ये है कौन, बात आएगी तो ये महाराष्ट्र के एंटी टेररिज्म स्क्वाड के प्रमुख हैं, जिन्हें अब डायरेक्टर जनरल नियुक्त किया गया है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का। 1990 बैच के आईपीएस अधिकारी हैं महाराष्ट्र केडर के, ठीक है। अब ये डायरेक्टर जनरल बने हैं नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के। इनके पहले इस पद पर दिनकर गुप्ता अपॉइंट थे, लेकिन इनका कार्यकाल अब खत्म हुआ तो सदानंद वसंत दाते नए डायरेक्टर जनरल नियुक्त किए गए नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। क्लियर, याद रखिएगा। आगे बढ़ने से पहले कल भी मैंने आपको अपडेट दिया था, आप सभी के लिए, आप सभी के लिए रेलवे का टारगेट बैच शुरू होने वाला है 5 अप्रैल से। रूट एप्लीकेशन पर आपके लिए ये बैच अवेलेबल होगा फ्रेंड्स। लाइव क्लासेस है आपके लिए, अगर आप लाइव नहीं देख पाते हैं किसी कारण से तो सारे सेशन आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में भी अवेलेबल होंगे और इसके अलावा आप मॉक टेस्ट भी एप्लीकेशन में ही लगा सकते हैं। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से और जाकर रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। आप कोई भी प्रॉब्लम होती है तो नीचे आपको हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, उस पर आप कॉल कर लीजिए। ओके, रेलवे की जितनी भी एग्जाम्स हैं ये सारी आपकी इस सिंगल बैच में ही कवर हो जाएगी। इसके अलावा साइंस का आपका बैच शुरू हो गया है अक्षय सर का, आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी कॉन्सेप्ट और ट्रिक से अक्षय सर ने पढ़ाई है, तो आप बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं रूट एप्लीकेशन से। और ई बुक के बारे में आप जानते ही हैं, ई बुक ज्वाइन करना है आपको Yearly Current Affairs की, तो वो भी आपको रूट एप्लीकेशन पर मिल जाएगी। तो एप्लीकेशन एक बार चेकआउट कीजिए, काफी सारे बेनिफिट है आपके लिए, एक बार देख लीजिए। आइए सेकेंड क्वेश्चन पर चलते हैं। सेकेंड क्वेश्चन, चर्चित फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज किस देश में स्थित है? देखिए नाम याद रखिएगा, फ्रांसिस स्कॉट की, इनकी बात हम बाद में करेंगे, अभी हम ब्रिज ले लेते हैं। इस नाम का जो ब्रिज है वो स्थित है अमेरिका में। आंसर हो जाएगा आंसर बी। अब सुर्खियों में क्यों है, क्यों पढ़ रहे हैं आज हम इसको? तो हाल ही में इस ब्रिज में एक शिप आकर इसके एक पिल्लर से टकरा गया, स्टील का ब्रिज है और ये पूरा ब्रिज भरभरा कर गिर गया। ओके, ये आतंकवादी घटना नहीं है, कमर्शियल शिप था, आ, कुछ भी प्रॉब्लम हुई होगी टेक्निकल उसमें, तो वो उसके पिल्लर से जाकर, इस ब्रिज के पिल्लर से जाकर टकरा गया। आप यहाँ पर देख सकते हैं, नाइट का विजन है तो थोड़ा आपको दिखाई ना दे। ये एक पर्टिकुलर पिल्लर और उसके पीछे है शिप, रात में जाके टकरा गया और पूरा ब्रिज कोलैप्स हो गया, टूट कर गिर गया। आज 6 से 8 लोगों की मृत्यु हो चुकी है और काफी सारे लोग यहाँ पर लापता भी है। ठीक है, तो ब्रिज आपको पता चल गया कहाँ पर है, अमेरिका के मैरीलैंड के बाल्टीमोर में यह ब्रिज स्थित था। किस नदी पर है ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो पटाप्सको नदी पर यह ब्रिज स्थित था जो कि अब कोलैप्स हो चुका है। ठीक है, ब्रिज का नाम फ्रांसिस स्कॉट की के नाम पर रखा गया, जो कि अमेरिका के एक कवि हैं। अब कवि के नाम पर क्यों? इसलिए क्योंकि इन्होंने अमेरिका का राष्ट्रीय गान लिखा है, द स्टार स्पेक्ड बैनर, अमेरिका का राष्ट्रीय गान है, वो लिखा है फ्रांसिस स्कॉट की ने। इन्हीं के नाम पर फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज, जिसकी टोटल लंबाई 1.6 मील थी। ऑलमोस्ट अगर हम देखें तो 2632 मीटर, किलोमीटर में काउंट करने जाएं तो 2.6 किलोमीटर ऑलमोस्ट। ठीक है, कौन सा ब्रिज है? फ्रांसिस स्कॉट की ब्रिज। कहां पर स्थित था? अमेरिका। था बोल रहे हैं, बोल रहे हैं, कोलैप्स हो गया, वापस बनाएंगे। ठीक है, आगे आते हैं। वर्ल्ड थिएटर डे कब मनाया जाता है? तो पूरे वर्ल्ड में आर्ट को प्रमोट करने के लिए, कला को प्रमोट करने के लिए, लोगों को इसके प्रति जागरूक करने के लिए विश्व रंगमंच दिवस, जिसे वर्ल्ड थिएटर डे के नाम से जाना जाता है, ये 27 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है ना। 2024 में theatre and a culture of peace world theatre, theatre day की थीम है, इसे याद रखिएगा। ठीक है, 1961 में पहली बार सेलिब्रेट किया गया था। इंटरनेशनल थिएटर इंस्टीट्यूट के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। कब मनाया जाता है ये याद रखिए, और थीम क्या है ये इंपॉर्टेंट है। तो 27 मार्च को इसे सेलिब्रेट किया जाता है और theatre and a culture of peace 2024 में वर्ल्ड थिएटर डे की थीम है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने किसे नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया, नियुक्त किया है? एक और डायरेक्टर जनरल याद रखिएगा। तो नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, जिसे एनडीआरएफ के नाम से जाना जाता है, पूरे भारत में नेचुरल या फिर मैन मेड डिजास्टर को रोकने के लिए, इसकी रोकथाम के लिए, राहत कार्य करने के लिए ये संस्था काम करती है, एनडीआरएफ काम करता है। हाल ही में इसके डायरेक्टर जनरल के रूप में नियुक्त किया गया पीयूष आनंद को। आंसर हो जाएगा सी, पीयूष आनंद एनडीआरएफ के नए महानिदेशक या डायरेक्टर जनरल के रूप में नियुक्त किए गए। केंद्र सरकार ने आईपीएस अधिकारी हैं, इनको पीयूष आनंद को national disaster response force NDRF का नया महानिदेशक नियुक्त किया। कौन है ये? तो ये 1991 बैच के उत्तर प्रदेश केडर के आईपीएस अधिकारी हैं। ठीक है ना, एनडीआरएफ के नए महानिदेशक नियुक्त किए गए। इनके पहले इस पद पर अतुल करवाल थे, कार्यकाल खत्म हुआ, अब बने हैं पीयूष आनंद। ठीक है, दो साल इनका कार्यकाल होगा इस संस्था के या एनडीआरएफ के महानिदेशक के पद पर। एनडीआरएफ का काम आपको पता चल गया, काम क्या है, नियुक्ति की गई थी 2006 में। ठीक है, एक अधिनियम के तहत की गई थी जिसका नाम है आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005, लेकिन अधिनियम के आधार पर इस संस्था की नियुक्ति की गई है 2006 में। तो कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों याद रखिएगा। इस संस्था के महानिदेशक को नियुक्त किए गए पीयूष आनंद। ओके।
याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, हाल ही में खबरों में रहा पोयम थ्री मिशन किस अंतरिक्ष संगठन द्वारा लॉन्च किया गया? तो पोयम थ्री मिशन काफी सुर्खियों में था, जनवरी मंथ में इसे लॉन्च किया था इसरो ने, एक जनवरी को लॉन्च किया था। देखिए ये जो पर्टिकुलर पोयम थ्री मिशन है PSLV, PSLV C fifty eight launch vehicle के माध्यम से भेजा गया था। काफी सारे सैटेलाइट्स भेजे गए थे। सैटेलाइट को अंतरिक्ष में स्थापित करने के बाद, ऑर्बिट में स्थापित करने के बाद, ये बिना इलेक्ट्रिकल वेस्ट के, बिना कोई भी वेस्ट ऑर्बिट में छोड़े वापस पृथ्वी की कक्षा के अंदर प्रवेश कर गया। अब इससे इन फ्यूचर ये फायदा होगा कि इसरो अगर कोई भी प्रोजेक्ट अब लॉन्च करता है तो वो बिना वेस्ट को ऑर्बिट में छोड़े वापस अपने व्हीकल को पृथ्वी पर ला सकता है। तो अब इसरो जितने भी अपने प्रोजेक्ट लॉन्च करेगा वो इसी टेक्निक के माध्यम से करने वाला है। ओके, तो देखिए इसरो का PSLV orbital experimental module three जिसे कहा गया पोयम थ्री, ठीक है ना, ये मिशन ऑर्बिट, ये मिशन ऑर्बिट में बिना कोई भी वेस्ट को छोड़े, मलबा छोड़े वापस पृथ्वी की कक्षा में आ गया है। पृथ्वी की कक्षा में इसने प्रवेश किया। ये जो मिशन था उस वक्त एक्सपोसेट मिशन के नाम से लॉन्च किया गया था एक जनवरी 2024 को। एक महत्वाकांक्षी मिशन था। इससे अब इन फ्यूचर हम ऑर्बिट में कोई भी इलेक्ट्रिक वेस्ट छोड़े, कोई भी सैटेलाइट का वेस्ट छोड़े, अब अपने व्हीकल को वापस पृथ्वी पर ला सकते हैं। आया समझ में? तो इसे वापस लाने के लिए देखिए, जब इसने उपग्रह को कक्षा में प्रक्षेपित किया तो उसके बाद इसे तीन अलग-अलग पार्ट में डिवाइड किया गया। इस मिशन को जो इसका व्हीकल था उसे तीन पार्ट में डिवाइड किया गया ताकि वो जल्दी पृथ्वी की कक्षा में प्रवेश करे और बिना कोई भी वेस्ट ऑर्बिट में छोड़े। ठीक है, एक जनवरी 2024 को श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया। किस सैटेलाइट के माध्यम से? PSLV C fifty eight. उद्देश्य क्या था? तो ब्लैक होल या अंतरिक्ष की जो अन्य घटनाएं हैं उनका अध्ययन करना, ठीक है ना। इस सैटेलाइट मिशन का या इस इसरो मिशन का मुख्य उद्देश्य था एक्सरे पोलरीमीटर सैटेलाइट या एक्सपोसेट मिशन के नाम से इसे जनवरी में लॉन्च किया गया था। आगे आते हैं, एक सौ अड़तालीसवीं या one forty eighth inter parliamentary union की बैठक कहां आयोजित की गई? तो देखिए वहीं पर आयोजित की गई होगी जहां पर इसका हेडक्वार्टर है। तो इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन की बैठक जो कि एक सौ अड़तालीसवीं बैठक थी, इसका आयोजन किया गया स्विट्जरलैंड के जेनेवा में।
भारत की ओर से सात पार्लियामेंट्री मेंबर का एक डेलीगेशन भेजा गया था यहाँ पर पार्टिसिपेट करने के लिए। किसकी अध्यक्षता में भेजा गया अगर ये पूछे तो ये अध्यक्षता में भेजा गया था राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह की। ओके, कब से कब तक आयोजित किया गया? तो 23 से लेकर 27 मार्च 2024 तक 148वीं अंतर संसदीय संघ, जिसे कहा जाता है इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन, की बैठक का आयोजन किया गया स्विट्जरलैंड के जेनेवा। भारत की ओर से जैसा कि मैंने आपको बताया सात पार्लियामेंट्री मेंबर भेजे गए थे, एक डेलीगेशन ग्रुप भेजा गया था जिसका प्रतिनिधित्व या जिसको लीड किया था राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह ने। तो यहां पर आपका एक और फैक्ट क्लियर हो जाता है कि वर्तमान में राज्यसभा के उपसभापति कौन कौन? हरिवंश नारायण सिंह। आप कमेंट में बताइएगा कि राज्यसभा के वर्तमान में सभापति के पद पर कौन है, बताइएगा, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन ठीक है। यहां पर इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन की बात करें तो ये जो 180 देश का एक संगठन है, 180 देशों की संसदों का एक संगठन है, अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, जिसकी स्थापना 1889 में की गई थी। हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। मेंबर कंट्री है 180। उद्देश्य क्या है इसका? तो देखिए, मेंबर्स के मध्य में डेमोक्रेटिक गवर्नेंस को बढ़ावा देना, इसके अलावा अकाउंटेबिलिटी या फिर कोऑपरेशन को बढ़ावा देना सदस्य देशों के मध्य में, यह उद्देश्य है इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का। ठीक है, 180 मेंबर कंट्री है, वर्तमान में अध्यक्ष है तुलिया एक्सन। इसकी 148th बैठक का आयोजन हुआ है स्विट्जरलैंड के जेनेवा। कंफर्म? ठीक है। किस भारतीय खिलाड़ी को एवरीडे का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? एवरीडे का नाम तो सुना है ना, आ, बैटरी सेल का निर्माण करने वाली कंपनी है एवरीडे। ओके, इसके ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं नीरज चोपड़ा। आंसर बी, नीरज चोपड़ा भारत के जेवलिन थ्रोअर है, है ना, जेवलिन थ्रो के खिलाड़ी हैं, हरियाणा राज्य से बिलोंग करते हैं। एवरीडे के ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए। तो यहां पर हमको नीरज चोपड़ा के बारे में कैजुअल फैक्ट पता होना चाहिए, तो हम उन्हीं की बात करते हैं। देखिए, वर्ल्ड चैंपियनशिप 2023 में इन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया था हंगरी बुडापेस्ट में। वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी। इसके अलावा एशियन गेम्स 2023 जो कि चीन के हांगझू में आयोजित किए गए थे, उसमें भी गोल्ड मेडल अपने नाम किया। और 2020 का टोक्यो ओलंपिक जो कि 2021 में हुआ था जापान के टोक्यो में, उसमें भी जेवलिन थ्रो में इन्होंने गोल्ड मेडल अपने नाम किया था।
एक और दे दूं क्वेश्चन, कितने मीटर का भाला फेंका था टोक्यो ओलंपिक 2020 में इन्होंने गोल्ड मेडल जीतने के लिए? कमेंट में बताइएगा, ठीक है। नीरज चोपड़ा के अवार्ड, अर्जुन अवार्ड दिया जा चुका है 2018 में। इसके अलावा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, सबसे बड़ा खेल पुरस्कार है, 2021 में दिया गया था। और पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है नीरज चोपड़ा को 2022 में। एवरीडे कंपनी के ब्रांड, ब्रांड एम्बेसडर बने कौन? नीरज चोपड़ा। आगे बढ़िए, हाल ही में वर्तमान में उत्तराखंड राज्य के चिपको आंदोलन को 50 वर्ष पूरे हुए। चिपको आंदोलन के प्रमुख नेतृत्वकर्ता कौन थे? तो देखिए, चिपको आंदोलन 1973 में हुआ था उत्तर प्रदेश के चमोली में। अब वो क्षेत्र उत्तराखंड में, लेकिन उस वक्त उत्तराखंड यूपी का पार्ट था। तो उत्तर प्रदेश के चमोली में, चमोली जिले में 1973 में हुआ था चिपको आंदोलन। अब 2024 में इसके 50 साल पूरे हो गए। कितने साल? 50 साल, ठीक है ना। सुंदरलाल बहुगुणा इस आंदोलन के नेतृत्व करता है। कौन? सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है ना। बात करेंगे हम तो ये सुंदरलाल बहुगुणा है, चिपको आंदोलन के नेतृत्व करता है। 1973 में उत्तर प्रदेश के चमोली जिले में यह आंदोलन हुआ था। सीधी सी बात है, पेड़ों को बचाने के लिए वहां की जो चमोली क्षेत्र की जो महिलाएं थी, जो लोग थे, वो पेड़ों से चिपक जाते हैं ताकि उन पेड़ों को काटा ना जा सके। इसे ही नाम दिया गया है चिपको आंदोलन, ठीक है। प्रमुख नेतृत्वकर्ता थे सुंदरलाल बहुगुणा और चंडी प्रसाद भट्ट। सुंदरलाल बहुगुणा की इन उपलब्धियों के कारण, क्योंकि देखिए पर्यावरण कार्यकर्ता थे, इन्वायरमेंट के लिए काम करने वाले समाजसेवी थे, तो इन्हें 1984 में राष्ट्रीय एकता पुरस्कार दिया जा चुका है। 1985 में वृक्ष मानव पुरस्कार, ये सबसे इंपॉर्टेंट, अगर एग्जाम में पूछा जा सकता है तो ये पूछा जाएगा। 1981 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था सुंदरलाल बहुगुणा को, और इसके अलावा 2009 में पद्म विभूषण से भी सम्मानित किए जा चुके। कौन? सुंदरलाल बहुगुणा। और 1983 में जमुनालाल बजाज पुरस्कार भी सुंदरलाल बहुगुणा को दिया गया था। तो चिपको आंदोलन के नेतृत्व करता है सुंदरलाल बहुगुणा। उत्तराखंड के चमोली में 1973 में यह आंदोलन हुआ था। ओके, यहां पर जो इन्वायरमेंट के लिए अदर मूवमेंट कभी चले हैं, आंदोलन हुए हैं, तो उनकी भी बात कर लेते हैं एक बार। तो बिश्नोई मूवमेंट 1730 के आसपास हुआ था, 1700 ईयर यहां लिखा हुआ है, 1730 के आसपास हुआ था, मतलब वो एक शताब्दी वर्ष है 1700 से 1800 के बीच बीच का, तो 1730 ले लेते हैं हम यहाँ पर। ये हुआ था राजस्थान। राजस्थान में बिश्नोई समाज का आपने नाम सुना भी होगा, आ, आ, प्रकृति प्रेमी होते हैं ना, काफी आप फेमस है, काफी सुर्खियों में रहता है बिश्नोई समाज। तो खेजड़ी वृक्ष जो कि राजस्थान में पाया जाता है उसको बचाने के लिए बिश्नोई मूवमेंट हुआ था आ, राजस्थान में, ये काफी फेमस है। चिपको मूवमेंट अभी बताया। सिल्वर वैली प्रोजेक्ट या फिर सिल्वर रिवर वैली, सॉरी क्या बोल रहा हूं मैं, साइलेंट रिवर या साइलेंट वैली प्रोजेक्ट। आपको पता है साइलेंट वैली कहाँ है? काफी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, भारत के केरल राज्य में। तो साइलेंट रिवर वैली प्रोजेक्ट ये 1978 में इसके लिए आंदोलन हुआ था केरला में। ओके, जंगल बचाओ आंदोलन ये हुआ था भारत के बिहार राज्य में 1982 में। इसके बाद एपिको मूवमेंट है 1983 में हुआ था कर्नाटका में। तेहरी डैम या टिहरी डैम के नाम से इसे जाना जाता है, जानते हैं कहां पर है? भारत के उत्तराखंड राज्य में, है ना। उत्तराखंड में आ, या फिर उत्तरांचल उस वक्त उसे कहा जाता था। मैंने आपको बोला है कि उस वक्त उत्तराखंड तो था नहीं, तो यूपी का उत्तरी क्षेत्र था ये। 1980 से 1990 के बीच में टिहरी डैम को लेकर आंदोलन हुआ था उत्तरांचल में, मतलब यूपी का उत्तरी हिस्सा, ठीक है। नर्मदा बचाओ आंदोलन 1980 में ये प्रोटेस्ट हुआ था, शुरू हुआ था, काफी लंबा चला, ये कोई पर्टिकुलर एक सन नहीं है, पर 1980 के बाद ये आंदोलन शुरू हुआ था। नर्मदा के ऊपर जो डैम बनाए गए थे उनको लेकर गुजरात और मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में इंदिरा सागर डैम, राजस्थान में आ, सरदार सरोवर डैम, ओके, इनकी ऊंचाई को लेकर ये आंदोलन हुआ था। मेघा पाटकर इस आंदोलन की नेतृत्व करता है, काफी सुर्खियों में रही है, तो ये नर्मदा बचाओ आंदोलन। तो ये सब याद रखिएगा, ठीक है ना। उत्तरांचल का भी याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है और सारे इंपॉर्टेंट है वैसे तो। वन शॉट मैंने आपको बता दिए, कहाँ कहाँ हुए ये याद रख लीजिए, काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। Third boxing sub junior national championship का खिताब किस टीम ने जीता है? तो third boxing sub junior national championship इसका खिताब जीता है हरियाणा ने। हरियाणा यहां पर आंसर हो जाएगा। आयोजन कहां पर हुआ है ये इंपॉर्टेंट है, तो नोएडा में आयोजित हुआ था boxing sub junior national championship, third season है इस बार, ठीक है ना। अब यहां पर बॉयज और गर्ल्स दोनों का ही आयोजित किया गया और दोनों में ही हरियाणा राज्य ने जीत हासिल की है और ये शीर्ष पर रहा है, ठीक है ना। शहीद विजय सिंह पथिक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो कि नोएडा में आता है, यहां पर आयोजित हुई है boxing sub junior national championship. विजेता हरियाणा रहा दोनों ही वर्गों में और फेयर प्ले अवार्ड दिया गया है इस टूर्नामेंट में उत्तर प्रदेश राज्य को। ओके।
आगे आते हैं, चर्चा में रहा एतु, आ, थोड़ा सा अजीब नाम है, एतु रनगरम, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भारत के किस राज्य में स्थित है? एतुर नगरम, हाँ सही है, ये सही, एतुर नगरम, ठीक है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये भारत के तेलंगाना राज्य में स्थित है। अब सुर्खियों में क्यों है एतुर नगरम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी? तो यहां पर हाल ही में जंगल में आग लग गई थी। ये जो वाइल्ड लाइफ सफारी है या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यहाँ का एक क्षेत्र है तड़वई क्षेत्र। इस क्षेत्र में तेलंगाना राज्य की इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में आग लग गई थी, जंगल की आग बोलते हैं, तो इसके कारण ये सुर्खियों में आ गई थी। 1953 में इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की स्थापना हुई है। वैसे ये तीन राज्यों की बाउंड्री पर स्थित है, लेकिन इसका क्षेत्र अधिकतर तेलंगाना राज्य में आता है। महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना की सीमाओं के पास स्थित है ये। दयाम वागु नदी इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को घेरती है तेलंगाना राज्य में। ओके, हमको राज्य याद रखना है तो कहां पर है, तो ये तेलंगाना राज्य में, इतना याद कर लीजिए। ओके, वैसे तेलंगाना के आपको तीन नेशनल पार्क भी पता होना चाहिए। यह है तेलंगाना राज्य, यहां पर आप मैप देखेंगे तो तीन नेशनल पार्क है तेलंगाना में। एक है आ, Kasu Brahmanand Reddy national park, Brahmanand, okay, Kasu Brahmanand Reddy national park. अगर आप मैप में देखेंगे तो आपको ये दिखाई देगा, ठीक है। सेकेंड है Mahavir Harina Vanasthali national park. Map में अगर आपको शायद पूरा क्लीन ना दिखे तो मैं आपको बता देता हूं, ये है। और थर्ड है मुरुवानी नेशनल पार्क, ये भी कहां पर है? भारत के तेलंगाना राज्य में। तो तीन नेशनल पार्क आपको तेलंगाना के याद रखने चाहिए, तीन ही है तो याद रख लेंगे आप, ठीक है, पूछे जा सकते हैं कभी भी, तो याद रखिए। वाइल्ड लाइफ सेंचुरी सुर्खियों में है तो ये आपको याद रखना पड़ेगी, एतुर नगरम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। इसके अलावा भी आ, काफी सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हमको तेलंगाना में देखने को मिलेगी, लेकिन अगर वो सुर्खियों में रहे तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। और अगर आप तेलंगाना से बिलोंग करते हैं, वहाँ की स्टेट की कोई एग्जाम दे रहे हैं, तो फिर आपको सभी की सभी सेंचुरी याद रखनी पड़ेगी अगर आप तेलंगाना से बिलोंग करते हैं और वहाँ की आ, लोकल एग्जाम दे रहे हैं। पर सेंट्रल में आपको तेलंगाना की सारी सेंचुरी याद नहीं रखना, केवल आप नेशनल पार्क याद रखिए। ओके, तो यहाँ पर 28 मार्च के सभी Current Affairs को हमने डिटेल में समझ लिया, एक एक चीज को समझा, एक एक फैक्ट को समझा। अब हम बात करेंगे लास्ट डे के रिवीजन की। लास्ट डे के Current Affairs को एक बार रिवाइज करते हैं। पहला देखिए, हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2024 के अनुसार एशिया का कौन सा शहर billionaire capital of the Asia है? कौन था? मुंबई, है ना।
सेकेंड कथन सत्य वाला पूछा गया था, आपको पता है तीनों ही कथन सत्य थे, तो आंसर यहाँ पर भी है हमारा सी। पढ़ नहीं रहा हूं, टाइम लगेगा तो आप देख लेना एक बार, और वैसे कल पढ़ा चुका हूं मैं। आगे, फूल बहादुर जो कि पहला मगही उपन्यास है, इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया है? तो ये किया है अभय के ने, है ना। अगला, लोकसभा चुनाव आयोग, लोकसभा चुनाव में चुनाव आयोग ने या नेशनल इलेक्शन कमीशन ने दिव्यांगों के लिए कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया? तो यह है सक्षम एप्लीकेशन। इंडियन बैंक एसोसिएशन के अध्यक्ष कौन बने? एम वी राव। चर्चित ऑपरेशन संकल्प भारत की कौन सी सेना के द्वारा चलाया गया? तो इंडियन नेवी के द्वारा। इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन ने किस भारतीय के नाम पर सूर्य और बृहस्पति के मध्य में एक शुद्ध ग्रह जो 2005 ई एक्स टू नाइन सिक्स के नाम से जाना जाता है, इसका नामकरण किया है? तो यह है प्रोफेसर जयंत मूर्ति। पीएम ने किस देश में Gyaltsuen Jetsun Pema Wangchuck mother and child hospital का इनोग्रेशन किया? तो ये इनोग्रेशन हुआ है भूटान में, है ना। इसके बाद यूनाइटेड नेशन वाटर रिपोर्ट 2024 के अनुसार पूरे वर्ल्ड में कितने लोग स्वच्छ ड्रिंकिंग वाटर से दूर हैं? तो ये है 2.2 बिलियन। और लास्ट क्वेश्चन हमारा, पहला वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये बीना अग्रवाल और जेम्स बायस को संयुक्त रूप से दिया गया। तो आंसर था हमारा आंसर सी। कंफर्म। बहुत ही इजी सेशन था, एक एक फैक्ट आपको यहाँ पर बहुत ही इजीली समझ में आया होगा, एक एक क्वेश्चन समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आए तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने जितने भी कलीग्स हैं, जितने भी फ्रेंड हैं उनके साथ, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर चैनल पर पहली बार आए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत। फिर मुलाकात करेंगे कल के सेशन।